हम एरपोर्ट के अंदर आ गए है हेई गाइस वेलकम टू बैक अनधर गेंपले वीडियो दोस्तो एक्चुली हमें पता चला है कि एरपोर्ट पे ना एक कारगो विमान आया हुआ है और कुछ कार की डील वगेरा हो रही है तो आज हम एरपोर्ट पे जाएंगे और वहाँ पे देखेंगे कि कौन सी कार वहाँ पे आई है और अगर कोई अच्छी कार वगेरा होगी तो हम उसको चोरी करेंगे ठीक है तो हम चलते हैं बिना किसी देरी के एरपोर्ट पे और मेरे पास जो है यहाँ पे बाइक है और हम बाइक को लेकर चलते हैं तो सिदा हमने एरपोर्ट पे जाना है वैसे पता चला है कि वहाँ पे काफी एची कार आने वाली है expensive ठीक है तो वैसे वहाँ पे जाके ही पता चलेगा कि किस तरह की कार वहाँ पे आई हुई है ठीक है तो पहले हम चलते हैं वहाँ पे तो एक चीज़ आपको बता दू कि दोस्तो आप अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है यार प्लीज सब्सक्राइब कर दो क्योंकि ऐसे गेम प्लेइ वीडियो मैं आपकी लिए लेकर आता रहता हूँ दूसरी एक चीज़ बात बता दू कि दोस्तो एक्चुली जो है फ्रेंक्लिन के पास और अभी कोई कार नहीं है तो सोचा कि क्यों ना हम कारगो प्लेन जो है वहाँ पे डील हो रही है कार वगिरा की तो काफी एक्स्पेंसिव कार है और वहाँ पे जाके ही पता चलेगा कि किस तरह की कार वहाँ पे डील वगिरा हो रही है तो हम वहाँ पे जाके अवसकार को जो है अच्छी कार होगी तो हम चोरी करेंगे अगर नहीं अच्छी होगी तो हम चोरी नहीं करेंगे ठीक है रिस्की तो मामला है क्योंकि अगर हम एरपोर्ट पे चोरी करेंगे International Airport है और यहां से अब चलते हैं अंदर की तरफ और देखते हैं कि वहाई किस तरफ की कार वगेरा वहाँ पर आई हुई है ठीक है तो यह रास्ता नीचे की तरफ जाता है और यहां से हम नीचे की तरफ मुड़ेंगे तो यहां से चलते हैं Actually यह रास्ता में गलत चुनाएं क्यूकि इस साइड में न कार सामनी की तरफ आती है ठीक है कोई बात नी हम चलते हैं तो भई Airport के एरी में आ गे हैं और यहां पे Security Guard है और Security Guard यहां पे है नहीं चलिए चलते हैं तो चलो भाई सामने की तरफ यहां से आप देख सकते हैं कि कारगो प्लेन पड़ा हुआ है तो चलिए अब चल के देख लेते हैं ओके भाई जो पुलिस आप पीछा करने वाली है कि क्योंगी हम एरपोर्ट के अंदर आ गए है और यहां पे देख लेते हैं तो भाई यहां पे एक ट्रक पड़ा हुआ है जैसा कि यहां पे आप देख सकते हैं तो कार की यहां पे डिल हो रही है हम कार को लेकर भागने की कोशिस करेंगे फटाक से ओके ओ भाई साब यहां तो गोलिया से गोलिया चल गई चल भाई चल नीचे उतर जल्दी आप सालो को मारते हैं तो भाई पुलिस आ गई है और इन सारे बंदों को मारते हैं पहले हम सालो तो यहां पे यह डिलर है इनको मारते हैं तो पुलिस भी आ गई है ठीक है तो यहाँ पे पूरे सब लोगों को हमने मार दिया है और जैसा कि यहाँ पे अब देख सकते हैं और अब जो है यहाँ पे हम कौन सी कार लेते हैं ओके पहले हम देख लेते हैं तो यहाँ पे मुझे एक कार को लेना है तो मैं कौन सी कार लेता हूँ थीक है मैं यह कार लेकर चलता हूँ और यह काफी अच्छी कार है और यहाँ काच वगेरा काच तोड़ दिया है चलो भई चलो फटाक से तो भई काफी एक्सपेंसिव कार है और अब यहाँ से लेकर भागनी की कोशिस करते है और पुलीस बगेरा जो है पीछे पढ़ गई है अब हम जो है ऐसे जगे पे लेकर जाने वाले है ताकि पुलीस बगेरा जो है हमारा पीछा छोड़ दे ठीक है तो उपर हलिकोप्टर भी आ गया है अब चलो भई चलो और अब देखते हैं क्या होता है फिलाल यहां पे पुलिस तो जो है हमारा पीछा कर रही है और यहां पे भी एक और पुलिस जा रही है ठीक है तो भई काफी पुलिस आ गई है और अब चलिए चलते हैं यार क्योंकि हमें एक ऐसी जगे पे जाना है जहां पे हम जो है कार को छुपा सके और साथ ही साथ हम पुलिस का पीछा शुड़वा सके ठीक है तो जल्दी से जल्दी हमें टनल को ढूलना पड़ीगा अगर हम टनल के अंदर चले गए या फिर रेलवे का टनल है उसके अंदर चले गए तो शायद जो है हमारे पीछा करना छोड़ देगी ठ उसके बाद जो हम घर पे चलेंगे ठीक है पहले हम जो है इसका पुलिस का पीछा चुड़ाते हैं पुलिस का ठीक है तो यहां पे भी काफी सारी पुलिस सामनी की तरफ आ रही है और यह रही देखो तो भाई पुलिस काफी यहां पे आ गई है और आप चलो चलते हैं तो जो हमने कार ली है वो काफी expensive है और पुलिस को पीछा चुड़ाने के बाद ही हम जो है आपको बताएंगे फिलाल तो पुलिस काफी हमारा रास्ता रोप चुकी है और भई हम भागने की कोशिस करते है तो पूरे भागना तो पड़े गई क्योंकि हमने कार की चोरी करी है तो हमना पहले एक टनल की जगे ढूंडेंगे ठीक है उसके बाद ही हमारा पीछा जो है पुलिस छोड़ेगी नहीं तो हमारा पीछा नहीं छोड़ने वाली ठीक है अरे भाई साइड में लो यार पुलिस हमारे पीछे पड़ गए और पीछे गोलिया भी इतनी चल रही है और यहां पर देखो काफी सारी पुलिस हा सामने की तरफ यार हमारा रास्ता रोख चुकी है और यह क्या अरे भाई साब अरे यार गलत फर्स गए हम क्या करे अब चल भाई चल जल्दी से और यार यह हम कहां आगे अब शायद जो पुलिस वगएरा पीछा नहीं छोड़ी गया हमारा तो हम जो है रेलवे ट्रेक के उपर आगे है और अब भाई तो हम टनल को ढूणने वाले हैं और टनल को ढूणते हैं कि आखिर कौन सी जगे से हम टनल को ढूणते तो यहाँ पे भी काफी सारी पुलिस वगएरा सामने पड़ी हुई है तो भाई चलो भागते हैं ओ है साब ओ माई गाड तो अब यहाँ नीचे चलना पड़ेगा भाई क्यूंकि आप यहाँ पे पुलिस हमारा पीछा छोड़ने वाली नहीं है तो भाई काफी पुलिस हमारे पीछे पड़ गई है और चलिए भागते हैं आप जो टनल का रास्ता है उसे हमें ढूणना पड़ेगा यार नहीं तो हम जो है और यहाँ से उपर चलने की कोशिस करते हैं और देखते हैं यहाँ पे कोई टनल है भी या नहीं यार क्योंकि हम इस कारफू चुराने में काम्याब नहीं हो पाएंगे चल भाई चल जल्दी से ओके तो यहाँ पे देख लेते हैं पेपी पुलिस चलो भागो, तो भाई हम पुलिस से पिछा छोड़ाने की कोसिस कर रहे हैं, और काफी पुलिस यार आ गई है हमारे सामने, अरे भाई साइड में चल जार, ओ माई गाड, तो भाई गार का पुरा सत्या नास कर दिया है, और चले ओ अब तो हमें भाई यार से भागना ही मूंगी नहीं क्योंकि भाई पुलिस पीछे पड़ गई और कार को छोड़ो अब हमारे जान तक गले पे आ गई है तो भाई आगे का टाय टूड़ गया है और पुलिस काफी पीछा कर रही है चलो अंदर की तरब चलते हैं और देखते हैं आखिर क्या होता है वैस वैसे भी अब जो है हमारा पीछा पुलिस छोड़ने वाले नहीं है क्योंकि हम कभी भी पकड़े जा सकते हैं ठीक है तो भाई यहां पे भी पुलिस हैं ओके तो भाई अब यहां से अंदर की तरफ मूड़ते हैं एक्चुली हम टनल को ढून रहे हैं कि यार टनल कौन सी ज निकल चुका है पूरा और अब यहां पे देख सकते हैं काफी आवाज आ रही है तो भाई यह बंदे लोग ना अभी काफी गुलिया चला रहे हैं चल भाई चल अब यहां पे गाकार को मोड़ने में भी काफी त्रिकत हो रही है अरे भाई भाई भाग जल्दी यहां से कार चुराईए यार अब क्या करें तो हम ना इस कार को आगे ले जाते हैं और पानी में ले जाकर जो है हम खूदेंगे तब ही जाकर फूलिस हमारा फिज़ा चोड़ेगी नहीं तो हमारा नहीं चोड़ेगी पीस्चा तो भाई कार को छोड़ो हम यहां से भागते हैं दूसरी कार लेकर भागते हैं चल भाई चल यह कार लेकर पर तो यहां पर मैंने दूसरी कार ले ली है और इस कार को लेकर हम चलते हैं क्योंकि उस कार के ना टायर सभी तूट गया है चल भाग चल जल्दी तो भाई वो जो हमने चुराई थी वो कार तो हमने पीछे छोड़ दी है अब दोस्तों मैंने यहाँ पे दूसरी कार ले ली है क्योंकि यार क्या करें अब जो है पुलिस का पीछा तो हम छोड़ाना पड़ेगा ही और यहाँ से फिर से हम एरपोर्ट पे आगए यार ओके कोई बात में हम फिर से एरपोर्ट के उपर आगए यार तो देख लेते हैं कि अगर हम पानी में गए ना तब ही जाके पुलिस वाले हमारे पीछा चोड़ेंगे अरे भाई साब देखें ना किस तरह से पुलिस वाले हमारे पीछा करते हैं तो हमने अलग रास्ता चुना है ताकि हम यहां से हम सीधा जो है पानी में जाएंगे तब ही जाके पुलिस वाले हमारे पीछा चोड़ेंगे अरे भाई हटो तुम यहां से तो भाई पुलिस वाले हमारे पीछा चोड़ नहीं रहे और यहां पे काफी लोग है तो भाई हम एरपोर्ट के साइड में आ ग चोड़ेंगे नहीं तो हमारा पीछा चोड़ने वाले नहीं है ठीक है और यार खमकार चोड़ी करने गये थे और यार क्या हो गया तो काफी पुलीस हमारे पीछा कर चुकी है और भई अब हम पानी के अंदर आ गये है और पानी में यहां पे आप देख सकते हैं काफी यहां क नजारा है और काफी सारी मचलिया भी दीख रही है मेरे को तो भे आप पुलीस जो है हमारा पीछा छोड़ चुकी है तो भे हम काफी अंदर की तरफ आ गए है और पुलीस वगरा जो है हमारा पीछा छोड़ चुकी है तो दोस्तों आशा करता हूँ आज का गेम प्ले वीडि मैं आपके लिए लेकर आता रहता हूँ तो मिलते हैं एक और gameplay वीडियो में तब तक के लिए 1 दिमात्रा